Hello guys, this is JYOTI YADAV, welcomes you all in my YouTube channel. आज की जो वीडियो है वो है moong k ladoo kaise bnae। मीठे वाले moong k laddu आज हम इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं हमारी वीडियो। तो सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास दो ऑप्शन है। या तो हम जो मूंग का, मूंग दाल का आटा आता है वो लेके आ सकते हैं, या फिर हम क्या करेंगे, जो मूंग दाल हमारे पास होती है, जो नॉर्मल मूंग दाल हमारे पास होती है, उसको हम एक बार पैन में डाल के हल्का सा फ्राई कर लेंगे, उसे भून लेंगे बिना उसमें कुछ ऐड किए। सिर्फ हम जो मूंग दाल है उसी को सूखा उसके अंदर डाल के भून लेंगे, हल्का सा, उसको काला नहीं होने देंगे, हल्का सा उसको भून लेंगे। उसके बाद हम उसको पीस के उसका आटा बना लेंगे। दूसरा ऑप्शन तो हमारे पास सिंपल है कि हम मूंग दाल का आटा लेके आ सकते हैं और उसी से हम बना सकते हैं। तो कैसा आटा हमें चाहिए, हम पतला आटा उसके लिए नहीं लेंगे, हम जो वो हमारा मोटा वाला आटा होता है वो आटा हम लड्डुओं के लिए लेंगे। तो अब जो सेकंड पॉइंट हमारे पास आता है कि घी पहले डालें या आटा पहले डालें। तो जो लोग भून चुके हैं मूंग को, भूनने के बाद जिन्होंने आटा बनाया है, तो वो क्या करेंगे, पहले घी डालेंगे उसके बाद आटा डालेंगे। और जो लोग बाहर से आटा लेके आए हैं, मतलब जिन्होंने पहले भूनी नहीं है दाल, तो वो पहले आटा डालेंगे और उसके बाद घी डालेंगे उसके अंदर। थर्ड पॉइंट कि घी कितना डालें, तो जितना हमने ली है, लगा लो आपने एक कटोरा भर के आटा लिया है तो उसका सेवेंटी परसेंट आपको घी लेना है। सेवेंटी, अगर आप कम खाना चाहते हो तो फिफ्टी परसेंट इतना ही घी आप लेना। इतना घी आप लेके क्या करेंगे, उनको दोनों को मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। काला हमें नहीं करना है, अच्छे से भूनना है। तो हमने अब क्या किया, इसके अंदर जो हम भून रहे हैं इसमें हमारा घी कम है, तो हम लोगों ने और घी इसके अंदर ऐड कर लिया है। उसे हम अच्छे से वो कर लेंगे। और जो हमारे एक और लड्डू बनते हैं, ये तो हमारे मूंग के मीठे वाले लड्डू हैं, एक बनते हैं नमकीन वाले लड्डू, वो भी मैं आपको बना के बताऊंगी। जो हमने आटा डाला है उसको हम चलाते रहेंगे, वरना वो नीचे से लग जाएगा, वो नीचे से काला हो जाएगा, ज़्यादा भुन जाएगा और ऊपर वाला है वो ऐसे ही रह जाएगा। तो जो धीरे धीरे जो घी है और वो आटा है वो मिक्स होके एक हलवे जैसा रूप ले लेगा। ठीक है, तो हम इस वहाँ तक हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। मूंग के जो लड्डू हैं वो प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स होता है, तो जो लोग जिम जाते हैं वो लोग भी इसको खा सकते हैं। ये एक अच्छा प्रोटीन का सोर्स है, अपना आप, आप अपने बच्चों को दे सकते हो। इससे दिमाग बढ़ता है, हमारी बॉडी स्ट्रॉन्ग बनती है, हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है।
और जो लोग डाइटिंग करते हैं वो अपने जो उनकी डाइट है उसमें इसको ऐड कर सकते हैं। उसमें वो जो ये हमने घी ऐड किया है उसको कम अमाउंट में ऐड करें और जो मिल्क होता है वो डाल के भी बना सकते हैं। लेकिन जो हम दूध डाल के बनाते हैं वो ज़्यादा दिन तक नहीं टिकते हैं, ज़्यादा दिन नहीं चलते हैं। घी वाले हैं वो हम एक से डेढ़ महीने, दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, लेकिन दूध वाले हम ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन, उससे ज़्यादा हम उनको स्टोर नहीं कर सकते। तो इसलिए हम घी में इनको बनाना प्रेफर करते हैं। उसके बाद आपको इसमें अगर ड्राई फ्रूट ऐड करने हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि ड्राई फ्रूट को भी ऐसे ग्राइंड कर लेंगे, दरदरा पीस लेंगे उनको। पीसने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे तो जो टेस्ट हमारा वो बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा जो टेस्ट है वो बढ़ जाएगा। क्योंकि हम ऐसे नॉर्मल ड्राई फ्रूट्स को काट के डाल देते हैं इसमें, तो क्या होता है कि वो कुछ टाइम बाद जो उसके अंदर घी होता है, घी की वजह से वो सील जाते हैं। सीलने के बाद उसमें वो टेस्ट नहीं आ पाता, इसलिए हम उसका पाउडर बना लेंगे और पाउडर बना के उसमें ऐड कर देंगे। नेक्स्ट जो हमारे पास पॉइंट है या फिर जो हमारे पास टिप है वो है कि हम इसमें शुगर कौन सी ऐड करें। तो शुगर के लिए मैं चीनी तो बिल्कुल मना करूँगी कि बहुत लोग क्या होते हैं कि चीनी को पीस के इसके अंदर ऐड करते हैं, तो वो तो बिल्कुल ऐड नहीं करनी है हमें। तो फिर क्या ऐड करें, आप इसके अंदर जो शक्कर आती है वो ऐड कर सकते हैं, बूरा आती है वो ऐड कर सकते हैं, खांड आती है वो ऐड कर सकते हैं, या फिर आप गुड़ ऐड कर सकते हैं। अगर आपके जो ब्लड प्रेशर है वो हाई रहता है, बीपी हाई रहता है, या फिर जो शुगर डायबिटीज़ आपको है, तो आप इसके अंदर गुड़ ऐड कर सकते हो। गुड़ को हम क्या करेंगे, एक डेढ़ गिलास पानी के अंदर उसकी चाशनी बना लेंगे और वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। क्योंकि हम इसे हेल्दी फूड बना रहे हैं अपने बच्चों के लिए, हमारे लिए, फैमिली के लिए हम इसे एक हेल्दी फूड के रूप में ले रहे हैं, तो हम इसमें चीनी ऐड बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि जो चीनी है वो बहुत हार्मफुल होती है हमारे लिए भी, बच्चों के लिए, सबके लिए। तो इस इसके अंदर हम या तो जो हमारे पास गुड़ आता है वही ऐड करें, मैं तो गुड़ ही सजेस्ट करूँगी। अगर गुड़ आप नहीं ये इतने चाशनी बनाने का झंझट करना चाहते हैं तो आप शक्कर आती है गुड़ जैसी ही जो शक्कर आती है वो आप ले सकते हैं, बूरा ले सकते हैं, खांड ले सकते हैं। बस उसको मिक्स कर लेंगे। आप कितने मिक्स करें, जितना घी आपने मिक्स किया उतना ही मीठा हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। तो उसके बाद उसको हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे कि उसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आप इसके लड्डू बना सकते हो, या फिर आपको बर्फ़ी पसंद है तो आप इसको एक प्लेट में लगा के और बर्फ़ी बना सकते हो। तो लड्डू भी आप अगर फटाफट बनाना चाहते हो तो इस तरह के बना सकते हो, गोल बनाना चाहते हो तो गोल बना सकते हो। तो आज की हमारी वीडियो रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.